दोस्तों आप सभी चीन की विशाल दीवार को जानते ही हैं जो दुनिया की सबसे लंबी दीवार होने के साथ दुनिया के साथ अजूबों में शामिल है इसे Great Wall of China कहते हैं इसे बनाने में इट, पत्थर, लकडी और धात्वों का इस्तेमाल हुआ था इसलिए इसे दुनिया क सबसे पुरानी मिट्टी और पत्थर की बनी दीवार भी कहा जाता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी दीवार कहा है दोस्तों दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी दीवार भारत के राजस्थान में कुम्भलगर किले के रूप में मौजू चीन की Great Wall of China के बाद ये दीवार Great Wall of India के नाम से मशहूर है भारतिय दीवार की लंबाई लगभग 36 किलो मीटर है और इसकी चोड़ाई 15 से 25 कीट है भारत की सबसे बड़ी और दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी दीवार उदैपूर से 64 किलो मीटर दूर स्थित एक किले से जुड़ी है जिसका निर्मान महाराणा कुम्भा ने 15 वी शताबदी में करवाया था इस दीवार को अकबर सहित कई राजाओं ने तोड़ने की कोशिश की थी लेकिन ऐसा कहा जाता है कि ये दीवार अभेद्य है पृत्विराज चोहान और महाराणा सांगा का बचपन भी इसी किले में बीता कहा जाता है महाराणा उदै सिंग को भी पनाधाय ने इसी किले में छिपा कर उनका पालन पोशन किया था ये दीवार अरावली की पहाडियों से घिरी हुई है कुम्भल गर्ण का किला समुडर की सतह से 1914 मीटर की उचाई पर है इस किले के निर्मान को पूरा करने में 15 साल का समय लगा इस किले को कई पहाडियों को मिला कर बनाया गया है महाराना कुम्भा के रियासत में कुल 82 किले आते थे जिसमें से राना कुम्भा ने स्वयम 32 किलों के निर्मान का नक्षा खुद तयार किया था इतिहास के मुताबिक महाराना कुम्भा से लेकर महाराजा राज सिंग के समय तक मेवन पर हुए हमलों के दोरान राज परिवार इसी दूर्ग में रहता था कुम्भलगर किले के अंदर कुल 306 मंदिरों का समू है जिसमें 300 जैन मंदिर और 7 हिंदू मंदिर है किले के अंदर प्रवेश के लिए 7 द्वार बने हुए है जिसमें राम द्वार, पग्र द्वार, हनुमान द्वार आदी फेमस है राना कुंभा ने अलाउध धीन खिलजी के आख्रमन को ध्यान में रखते हुए कुंभलगर किले की दीवार का निर्मान कराया था जो चीन की इस दीवार की तुलना में काफी कम समय में तैयार हो गई थी वहीं चीनी दीवार का निर्मांग किसी एक राजा ने नहीं बलकि कई राजाओं ने अलग-अलग समय में करवाया था जिसे बनाने में सेकरों साल और करीब 20 लाक मजदूर लगे थे चीनी दीवार यू तो देश की सुरक्षा के लिए बनी थी लेकिन ऐसा हो नहीं सका मंगोल शासक चंगेज खान ने वर्ष 1211 में इसे तोड़ दिया था और इसे आसानी से पार करते हुए चीन पर हमला कर दिया इंडिया.com में प्रकाशित रिपोर्ट के मुताविक इस भारतिय दीवार का आर्किटेक्चर राजपुट कालीन शेली और जमाने का बहतरीन उदाहरन है जिसकी लंबाए 36 किलोमीटर है और चौड़ाए 15 से 25 फीट है इस पर एक साथ आठ भोड़े दोर सकते है जब कि चीन की इस दीवार पर एक साथ केवल पांच भोड़े दोर सकते है दोस्तों, तुम्हलगर्ण किल्ला के बारे में आप कुछ और जानते हैं तो, कॉमेंट कर जरूर बताएं वीडियो की जानकारी अच्छी लगी हो, तो इसे लाइप और शेयर भी काजिए इसी तरहन की जानकारी वाली और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्स्राइब भी कर लीजिए